नमस्कार, SBT News में आपका स्वागत है। पेश है 10 जनवरी बुधवार सुबह सवा छह बजे राजस्थान की बड़ी खबरें। राजस्थान के मुख्यमंत्री bhajanlalsharma ने कहा कि पिछली सरकार के समय इंदिरा रसोई योजना में धांधली की गई थी और इस योजना का पूरा फायदा नहीं मिल रहा था। इंदिरा रसोई का नाम बदलकर अन्नपूर्णा रसोई किया गया है। न्यूनतम पेमेंट कर धांधली की जा रही थी, उस पर रोक लगाई गई है। हमारी सरकार ने इसमें मोटे अनाज को शामिल कर 450 के बजाय 600 ग्राम भोजन देना शुरू किया है। ये बात सीएम शर्मा ने उदयपुर जिले के नाई गांव में विकसित भारत संकल्प यात्रा के कार्यक्रम में जनता को संबोधित करते हुए कही। सीएम ने कहा, जिन्होंने भ्रष्टाचार किया है और जिनके माध्यम से भ्रष्टाचार हुए हैं, हम उनके निश्चित रूप से जांच कराएंगे। जो भी दोषी पाया गया उसको सजा देने का काम भी हमारी सरकार करेगी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और संयुक्त अरब अमीरात के राष्ट्रपति शेख मोहम्मद बिन जायद अल नहयान ने मंगलवार शाम को अहमदाबाद में रोड शो किया। करीब तीन किलोमीटर लंबा ये रोड शो एयरपोर्ट से साबरमती आश्रम तक हुआ। करीब 20 मिनट तक साबरमती आश्रम में रुकने के बाद शाम सात बजे दोनों के बीच द्विपक्षीय वार्ता हुई। बुधवार को पीएम मोदी गांधीनगर में वाइब्रेंट गुजरात ग्लोबल समिट का उद्घाटन करेंगे। गांधीनगर में मंगलवार को कार्यक्रम के पहले दिन पीएम मोदी ने ग्लोबल ट्रेड शो का उद्घाटन किया। इससे पहले उन्होंने तिमोर लेस्ते के राष्ट्रपति जोस रामोस होर्ता और मोजाम्बिक प्रेसिडेंट फिलिप जैसिंटो न्यूसी से चर्चा की। आज 10 जनवरी से 12 जनवरी तक वाइब्रेंट गुजरात ग्लोबल समिट का आयोजन होगा। Institute of chartered accountants of India ने चार्टर्ड अकाउंटेंसी फाइनल और इंटरमीडिएट 2023 का रिजल्ट जारी कर दिया है। फाइनल में जयपुर के मधुर जैन ने ऑल इंडिया पहली रैंक हासिल की है। उन्होंने 800 में से 619 अंक हासिल किए हैं। वहीं टिकेंद्र कुमार सिंगल और ऋषि मल्होत्रा ने 590 अंक हासिल कर थर्ड रैंक हासिल की है। विनय मंगतानी ने 24वीं, मानसी गुप्ता ने 32वीं और तुषार जैन ने 45वीं रैंक हासिल की है। इसी तरह सीए इंटरमीडिएट में जयपुर के ऋषभ बंसल ने ऑल ओवर इंडिया 7वीं, जयंत भाटिया ने 34वीं, तनिष काबरा ने 35वीं, केशव शर्मा ने 38वीं और अर्नव अग्रवाल ने 45वां और ईशा अग्रवाल ने 48वां रैंक हासिल किया है। लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला मंगलवार को भोपाल में रहे। उन्होंने कहा, कोई भी स्पीकर नहीं चाहेगा कि उसकी अध्यक्षता वाले सदन के सदस्यों का निलंबन हो, लेकिन संसद की भी कुछ मर्यादा होती है, सदस्यों को इसका ध्यान रखना चाहिए। बिरला ने ये बात मध्य प्रदेश विधानसभा में विधायकों के प्रबोधन कार्यक्रम का उद्घाटन करने के बाद मीडिया से चर्चा में कही। उन्होंने संसद की सुरक्षा पर कहा कि इसको लेकर लोकसभा में चर्चा की जाएगी। विधानमंडल के गठन को लेकर किए गए सवाल के जवाब में बोले कि ये राज्य के अधिकार क्षेत्र का मामला है। इससे पहले बिरला ने विधानसभा में मध्य प्रदेश के नवनिर्वाचित विधायकों के लिए आयोजित प्रशिक्षण प्रबोधन कार्यक्रम को संबोधित किया। उन्होंने कहा, मेरा मानना है कि कानून सही है तो प्रतिपक्ष को सहयोग करना चाहिए, अगर सही नहीं है तो चर्चा होनी चाहिए। कानून बनाते समय तर्कों से चर्चा करें तो कानून बेहतर बनेगा।
राजस्थान बोर्ड दसवीं बारहवीं की परीक्षा की डेटशीट को लेकर इन दिनों स्टूडेंट्स के बीच चर्चा हो रही है। इस बीच सोशल मीडिया पर एक फर्जी डेटशीट वायरल हो रही है। इस डेटशीट को लेकर आरबीएससी ने ट्वीट किया है। राजस्थान बोर्ड परीक्षा 2024 की वायरल होती डेटशीट को देखते हुए माध्यमिक शिक्षा बोर्ड राजस्थान ने छात्रों को नकली कक्षा दसवीं बारहवीं डेटशीट 2024 के खिलाफ चेतावनी दी है। जालौर से भाजपा के वरिष्ठ विधायक जोगेश्वर गर्ग को सरकारी मुख्य सचेतक नियुक्त किया गया है। विधानसभा ने जोगेश्वर गर्ग की नियुक्ति की अधिसूचना जारी कर दी है। जोगेश्वर गर्ग विपक्ष में रहते हुए भी bjp विधायक दल के सचेतक थे। उनका नाम मंत्री के दावेदारों में था, लेकिन अब उन्हें विधानसभा में bjp सरकार का फ्लोर मैनेजमेंट संभालने की ज़िम्मेदारी दी गई है। गर्ग जालौर से पांचवी बार विधायक हैं। वो सबसे पहले उन्नीस सौ नब्बे में विधायक बने थे। राम मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा को लेकर पूरे देश में उत्साह का माहौल है। राम भक्त अपने अपने हिसाब से भगवान राम के दर्शन और पूजन के लिए व्यवस्था करने में जुटे हैं। वहीं कई भक्त ऐसे हैं जो कुछ अलग हटकर करने की कोशिश कर रहे हैं ताकि प्राण प्रतिष्ठा में और चार चाँद लग सके। ऐसे ही वडोदरा के रहने वाले अरविंद भाई पटेल हैं जो कि राम भक्त हैं। भगवान राम के मंदिर के लिए उन्होंने 1100 किलो का दीपक बनाया है। पंच धातु से बना ये दीपक सात तारीख को वडोदरा से मिनी ट्रक से रवाना हुआ था, जो 12 जनवरी तक राम मंदिर में पहुंचेगा, जहां इसे स्थापित किया जाएगा। ठेकेदार का लंबे समय से बकाया भुगतान नहीं होने पर बकाया वाणिज्यिक कोर्ट कोटा के आदेश पर स्पेशल सेल आमीन बारह शहर के पीडब्ल्यूडी एक्सीएन ऑफ़िस कुर्की की कार्रवाई के लिए पहुँची। इस दौरान विभाग के अधिकारियों की ओर से आगामी एक महीने में ठेकेदार फर्म का बकाया अड़सठ लाख रुपए भुगतान करवाने का लिखित आश्वासन दिया है। ऐसे में कार्यालय कुर्की की कार्यवाही नहीं हो सकी है। कंज्यूमर कोर्ट कोटा की स्पेशल सेल आमीन सविंदर कौर ने बताया कि मैसर्स शिव शक्ति इंटरप्राइजेस की ओर से पीडब्ल्यूडी विभाग एक्सीएन ऑफ़िस के तहत करीब चौदह साल पहले निकाले गए टेंडर का निर्माण कार्य किया था। इस दौरान ठेकेदार फर्म का दो कार्यों में से एक कार्य का करीब बावन लाख रुपए और दूसरे कार्य के करीब सोलह लाख रुपए का बिल बकाया चल रहा है। प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना के आयुष्मान कार्ड बनाने में झुंझुनू जिला पूरे प्रदेश में टॉप चल रहा है। जिले में छह लाख चौरानवे हजार आयुष्मान कार्ड बनने थे, जिनमें से अब तक छह लाख एक हजार कार्ड बन चुके हैं। जिले में छियासी पॉइंट चौंसठ फीसदी आयुष्मान कार्ड सोमवार तक बन चुके हैं। प्रदेश में सतासठ पॉइंट सतहत्तर प्रतिशत के साथ झालावाड़ दूसरे और छियासठ पॉइंट बयालीस प्रतिशत कवरेज के साथ भीलवाड़ा तीसरे स्थान पर रहा है। आयुष्मान कार्ड बनाने के लिए पात्र व्यक्ति को लाइन लगने की जरूरत नहीं होगी, वो घर बैठे ही ऐप से कार्ड बना सकेंगे। अपने मोबाइल पर पीएमजेवाई ऐप डाउनलोड कर खुद ही आयुष्मान कार्ड बना सकेंगे। गर्मियों में क्लोजर को लेकर जलदाय विभाग की तैयारियों के मद्देनजर मंगलवार को जोधपुर शहर में पानी की सप्लाई बंद रही। शहर के सभी फिल्टर हाउस से जलापूर्ति नहीं हुई। अब जोधपुर शहर के कायलाना, चौपासनी और सुरपुरा फिल्टर हाउस से संबंधित सभी क्षेत्रों में 9 जनवरी को होने वाली पानी की सप्लाई आज बुधवार 10 जनवरी से की जाएगी। वहीं 10 जनवरी को होने वाली सप्लाई 11 जनवरी को होगी। दरअसल गर्मियों में इंदिरा गांधी नहर में क्लोजर लिया जाना है। ऐसे में पानी की स्टोरेज व फिल्टर प्लांट पंप हाउस की पाइपलाइनों के रखरखाव का कार्य किया जाना है।
अयोध्या में बन रहे राम मंदिर के सोने के दरवाजे की पहली तस्वीर सामने आई है। ये दरवाजा करीब 12 फीट ऊंचा और 8 फीट चौड़ा है। इसे फर्स्ट फ्लोर पर लगाया गया है। आने वाले तीन दिनों में तेरह और दरवाजे लगाए जाएंगे। गर्भगृह में सिर्फ एक दरवाजा होगा। इसके चौखट के ऊपर भगवान विष्णु की शयन मुद्रा में चित्र को उकेरा गया है। राम मंदिर में कुल छियालीस दरवाजे लगेंगे। इनमें से बयालीस पर सौ किलो सोने की परत चढ़ाई जाएगी। सीढ़ियों के पास चार दरवाजे लगेंगे। इन पर सोने की परत नहीं होगी। इन दरवाजों को महाराष्ट्र की सागौन की लकड़ी से बनाया गया है। इन पर हैदराबाद के कारीगरों ने नक्काशी का काम किया है। करीब ढाई दशक पूर्व दौसा से गंगापुर सिटी के बीच रेल सेवा शुरू करने का देखा गया सपना अब लगभग पूरा होने को है। चर्चा है कि आगामी लोकसभा चुनाव की आचार संहिता लगने से पूर्व इस ट्रैक पर ट्रेन का संचालन शुरू कर दिया जाएगा। इसके चलते उत्तर पश्चिम रेलवे की इस बहुप्रतीक्षित योजना पर कार्य अब अंतिम चरण में है। कुछ ही दिनों में परियोजना के इस सेक्शन पर डीडवाना से लालसोट के बीच सीआरएस भी हो जाएगा। जैसलमेर जिले में सर्द हवाओं ने सबको परेशान कर दिया है। घने कोहरे के साथ एक बार फिर चली सर्द हवाओं से लोगों की कंपकपी छूट गई। जैसलमेर में मंगलवार सुबह घना कोहरा छाया रहा। दिन निकलने के बाद सुबह दस बजे तक सूर्य देवता के दर्शन नहीं हुए। लोग कड़ाके की ठंड में घरों में दुबके रहे। मौसम विभाग की माने तो आने वाले कुछ दिनों तक कड़ाके की सर्दी का सामना करना पड़ेगा। पर्यटन मंत्रालय भारत सरकार की ओर से बेस्ट टूरिज्म विलेज अवार्ड के लिए आवेदन की लास्ट डेट बढ़ा दी गई है। अब इसके लिए इकतीस जनवरी तक आवेदन कर सकते हैं। प्रतियोगिता में नौ कैटेगरी के लिए अवार्ड दिए जाएंगे। इसके लिए कोई भी गांव या 2011 के जनगणना के अनुसार पंद्रह हजार तक की नगर निकाय, पंचायत या नगर पालिका भी अवार्ड के लिए आवेदन कर सकती है। प्रत्येक गांव अधिकतम तीन कैटेगरी में आवेदन कर सकता है। भारत सरकार के पर्यटन मंत्रालय की ओर से हर कैटेगरी में देश भर में टॉप फाइव गांव नगर निकाय को अवार्ड दिए जाएंगे। समस्त आवेदन पहले जिला स्तरीय कमेटी को भेजे जाएंगे। राजस्थान के हाड़ौती अंचल में मंगलवार को मौसम ने पलटा खाया। हाड़ौती में कई जगहों पर अच्छी मावठ गिरी है। बारिश के बीच तेज धमाके के साथ बिजली गिरी। उसके बाद एक घंटे 25 मिनट तक तेज बारिश का दौर चला। तेज बारिश से सरसों, चना, धनिया और सब्जियों में नुकसान की आशंका है। मौसम विभाग के अनुसार प्रदेश में सर्वाधिक बारिश कोटा शहर में बीस दशमलव दो मिमी दर्ज की गई। बारिश के बाद दिन भर शहर घने कोहरे की चादर में लिपटा रहा। घना कोहरा और बादल छाए रहने से गलन से कड़ाके की सर्दी का असर रहा। बूंदी जिले में सुबह मेघ गर्जना के साथ बारिश हुई। बारिश से मंडियों में किसानों की जीन्स भीग गई। केशवरायपाटन उपखंड के जाखरुन गांव में आकाशीय बिजली गिरने से किसान सोनू व चेतन मीणा के बाड़े में बना रखे हॉल की छत ढह गई। हॉल में रखे ट्रैक्टर, खेतों में दवा छिड़कने की मशीन टूट गई। छत के नीचे ढेर कर रखा पांच ट्रॉली धान भी दब गया। वहीं डाबी क्षेत्र में धनेश्वर टोल प्लाजा कार्यालय के पास आकाशीय बिजली गिरने से टोल प्लाजा की हाई मैक्स लाइटें, बोरवेल मोटर सहित पांच टोल प्लाजा बूथों के कंप्यूटर सिस्टम खराब हो गए। कंप्यूटर सिस्टम खराब होने के कारण वाहनों को अन्य लाइनों से निकाला गया।
तो फिलहाल खास खबरों में इतना ही। ताज़ा खबरों की जानकारी के लिए देखते रहिए SBT News. धन्यवाद।